बिहार के उपमुख्यमंत्री वो रागोपूर विदान सबास से विधायक तेजश्वी यादो कल रागोपूर पहुंचे हुए थे जहां पर अपने ही लोगों के बीच में अपने ही विधान सबास शेतर में जो है वो तेजश्वी यादो घीरते वे नजर आये थे काफिलों को बुजुर्ग महिलाएं बच्चे तमाम लोगों ने सडकों पर लेटकर उनके काफिलों को रोक दिया रोकने के बाद अपनी मांगों को करने लगे आपको बताएं कि उन्होंने आरोप लगाया कि तेजश्वी यादो बिहार में इसी विधान सबास शेतर से उठक करके वो बिधायक बने उसके बाद उप मुख्यमंत्री भी बने लेकिन उन्होंने महादलित बस्ती में जो समस्याएं है उसका निदान जो है उन्होंने नहीं किया है जिसके विरोध में तमाग जो महादलित बस्ती के लोग थे वो उतर आये सडकों पर लेट करके जो बु बढ़ने नहीं दिया उप्व मुख्य मंत्री के काफिले को गिरता हुआ देख उप मुख्य मंत्री तेज़श्री यादो ने उन्दल महादल्ट बस्ती के लोगों से बातचित करनी चाहिए महादलित के बस्ती के लोगों कहा कि हमारे यहां पुल की काफी समस्या है पुल की वज़ा से कई बार हम आवेदन भी दे चुके हैं पुल बनवाने को लेकर गें लेकिन हमारी कोई बाते नहीं सुन रहा है हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से तैश्री यादो जब रागोपुर पहुचे हुए अपने वि क्या है क्या है जब बाता है कि हम लोग को सरक चाहिए बात हम पचाहिए हमको सरक हम पचाहिए हमको सरक सिर्थ लिय हमरा लड़का बच्चा बारिश के मौसा में बहुत कीचर हेल करके आता है हमको बच चाहिए अब जगा है आवेदन हम पेचुके है हमको सरक चाहिए मेरा नाम हरंदर दासुगा कहा का भीबाद है भीबाद नहीं हमको सरक चाहिए कहा पे मल्लिक उरुप गली तुब अज्टै के नहीं जुडा गया है महादलि तुब आइं यसा क्या दिमांट करना है वम दिमांद करते हमिमान जाए है आज याई आए हैं पुद घाटं करने सबी आपशे हम लोग यह फुद तो यह करम जूएए कर दे यहाओ परनावाघ्प में जित्नावाद है। लुड़ तीजित्नावाद। जित्नावाद। भी त्रसमें जोड़किशेजिए है। तो आपने देखा किस तरीके से तेजश्री यादो का जमकर वहां पे विरोध हो रहा है अपने ही विदान सबाद छेत्र में तेजश्री यादो लोगों के बीच में घिर गए हैं और समस्याएं जो हैं लोग कहते वे नजर आ रहे हैं फिलार इस वीडियो में इतना ही आप ज उल्च जया है